जैहिंद साथियो इस topic में हम discuss करेंगे कुछ question of exercise 5.1 तो चलिए इसके first question से शुरुवात करते हैं इसका first question ये है In which of the following situations Does the list of numbers involve make an arithmetic progression and why? कि जो हमारे पास ये option given है उन में से कौन सा IP बनाएगा और क्यों बनाएगा? तो चलिए इसके first part से सोल गरते हैं तो first part है जो वो है आप इसको ऐसा समझ सकते हो कि एक taxi है जो पहले किलोमेटर के लिए किराया लेगी 15 रूपीज और बाग की अगले किलोमेटर के लिए उसमें 8 add होना पड़ेगा means जो इसकी first term है जो given है जो हमारे पास 50 किलोमेटर है और यहां पर आप यह मान सकते हो वेर एन डीनोड्स एनफ किलोमेटर जो एन है वो डीनोड्स करती है कि कितने किलोमेटर चला गया तो first किलोमेटर के लिए मारे पास 15 है इसी परकार second किलोमेटर के लिए 8 add होगा तो यहां पर होगा 15 plus 8 इसी परकार equal होगा 23 इसी परकार third किलोमेटर के लिए 23 में 8 add होगा तो यहां पर आएगा 31 और इसी परकार 4th किलोमीटर में 31 प्लस 8 एड़ होगा तो यहां आएगा 39 रूपी तो आप यहां देख सकते हो कि अगर हम A2-A1 करें तो इक्वल आएगा 8 इसी परकार A3-A2 करें वो इक्वल होगा A4-A3 और वो इक्वल होगा 8 के और इसी परकार यह होगा तो हम यह बोल सकते हैं कि जो फर्ष्ट पार्ट है जो यह गिवन कंडिशन है वो क्या है? एपी फों करती है यह और जो रिजन है वो यह थै क्यों क्यों क्योंकि सेकेंड टर्म माइनस फर्ष्ट टर्म इक्वल है third term minus second term means this is an it अब जो इसका second part है वो ये है the amount of air means वायू की मात्रा present in a slender एक slender के अंदर है when a vacuum pump एक vacuum pump वो होता है जो slender के अंदर से हवा को बाहर निकालता है removes one by fourth of the air remaining in the slender at our time कि ये बताना है हमने कि जो इस situation है वो एपी बनाएगी या नशी बनाएगी तो माल लीजिए इसको solve करें अगर हम let the amount of air वो माल लीजिए ए है तो यहाँ पर एक बार में जो हमारे पास vacuum pump है वो one by fourth इस air को remove कर देता है आप ऐसा समझ सकते हो कि यहाँ पर अगर ये हमारे पास एक slender है और इसके अंदर माल लीजिए हमारे पास एक slender है और इसके अंदर माल लीजिए 64 kg एर है तो यह vacuum pump क्या करेगा पहले यहाँ पर 64 है इसके एक बार में अगर हम pump करेंगे तो इसका fourth हिंसा वो बाहर कर देगा तो इसका fourth हिंसा कितना हुआ 16? तो 16 kg में इसे बाहर हो जाएगा means अगर a1 यह है तो a2 कितना होगा? a2 होगा 64 minus 16 that is 48 और फिर दूसरी बार क्या करेगा? इसका fourth part remove कर देगा और इसका fourth part है जो वो कितना होगा? 12 होगा means 12 kg remove कर देगा तो 12 kg होगा 36 फिर इसी परकार इसका fourth part remove करतेगा और इसका fourth part होगा वो 9 होगा तो 9 kg remove करेगा तो यह आएगा हमारे पास 27 इसी परकार चलता रहेगा तो आप यहाँ देख सकते हो कि a2 minus a1 वो तो 16 है लेकिन a3 minus a2 यह हमारे पास 12 है तो आप यहाँ देख सकते हो equal नहीं है तो यह एपी नहीं बनाएगा और इसी परकार अगर amount of year वो a है शुरू-सुरू में a है तो इसका fourth part तो remove कर देगा वो तो बचेगा कितना बचेगा three by fourth part means अगर हमारे पास a है तो second time में कितना बचेगा इसका three by fourth part means three by a यह बचेगा और फिर second time के इसका भी three by four बचेगा और three by four का three by four a का three by four अगर हम निकाल लें तो यह आएगा nine by sixteen a यह आएगा इसी परकार तो आप यहां अगर तो solve करोगे तो इसको solve करोगे तो देखिए a2 है a2 minus a1 कीचिए a2 हमारे पास three by four a है minus a है तो यह हमारे पास आएगा actually ने नेगटिव आएगा यहाँ पर negative यहाँ पर negative यह आएगा इसी परकार अगर हम इसको minus करें तो यह होगा minus 1 by 4th और इसी परकार अगर हम a3 minus a2 करें तो वो आएगा a3 हमारे पास है 9 by 60 a minus यह है 3 by 4 तो यहाँ पर 3 by 4 3 by 4 common है तो अंदर बचा 3 by 4 minus 1 means 3 by 4 a into यहाँ पर बचा minus 1 by 4 तो यह होगा minus 3 by 16 तो आप यहाँ देख सकते हो कि जो as a2 minus a1 equal नहीं है a3 minus a2 क्यों क्योंकि जो a2 minus a1 है वो minus 1 by 4 ते और इसी परकार a3 minus a2 है वो actually minus 3 by 16 है तो यह कभी equal नहीं होगा तो हम बोल सकते हैं कि जो second part है वो a2 नहीं बनाएगा इसका जो third part है वो यह है the cost of digging a well एक कुवे खोदने की जो cost है after every meter of digging when it cost rupees 150 for the first meter and rise by 50 meter for each subsequent meter एक कुवा है उसको खोदने के लिए जो पहले meter का किराया है वो कितना है 150 रुपीस है और बाद में परतेक meter के लिए वो कितना है 50 रुपीस है तो आप यहां देख सकते हो कि यह भी AP बनाएगा अगर हम AN है जो उसको लिखें जो AN है वो है cost of anathmeter तो यहां पर जो A1 आएगा first के लिए कितना है वो हमारे पास 150 है इसी प्रकार जो second के लिए कितना इसमें 50 जुड़ेगा means A1 A2 कितना है अगर हम इसके 50 जोड़ेंगे तो 200 इसी प्रकार A3 अब इसमें 50 एड़ होगा तो 250 इसी प्रकार A4 होगा जो वो 300 होगा ऐसे ही चलता रहीगा यह तो अगर हम A2 as A2-A1 वो किसके एकवल आया वो 50 के एकवल आया और यह एकवल आया A3-A2 के और वो इकवल आया A4-A3 के तो हम यह बोल सकते हैं इनदा अकाउंट एवरी इयर वेन 10,000 इडिपोजिट एड कमपाउंड इंट्रेस्ट एड एड परसेंट पर एनव तो यहां पर जो बात हो रही है वो एकवल में कमपाउंड इंट्रेंट्स चक्करवरती ब्याज की बात करेंगे हैं तो चक्करवरती ब्याज है जो पहले जो अमाउंट है वो 10,000 है तो फर्स्ट इंकम है लेट लेट ए एन है जो एन इस अमाउंट इन एन प्लस वन यह यह है तो यहां पर एन प्लस वन इनलमीनस अगर एवन होगा तो एन का वैल्यु कितना है जिरो होगा और यहां पर एटु होगा तो यहां पर एक्चिल्य वेन माइन वरन तो इनलम से पहान थे 1 plus R by 100, यह होता है, तो यह equal होगा, R का value है, 10,000, 1 plus P का value 1000 है, R का value है 8% है, तो 8 by 100, तो यह equal आएगा, 10,000 into 108 by 100, 0 is cancelled with 0, तो यहाँ पर आएगा, 10,800, यह आएगा, इसी परकार अगर ए 3rd term निकाल लें, अब जो ब्याज लगेगा, तो दूसरे साल में, वो इस पर ब्याज लगेगा, तो इस पर ब्याज लगेगा, वो होगा, P, अमाली जी, A2 है जो, और यहाँ पर 1 plus R by 100, यह होगा, तो यह होगा, A2 है, वो है, 10,800, 1 plus 8 divided by 100, तो इसको अगर हम solve करेंगे, तो यह होगा, 10,800 into, यह होगा, 108 by 100, तो 00 is cancelled with 00, तो यह बचेगा, और अगर हम इसका value निकाल लें, तो 11, 6, 6, 4, यह आएगा, अब आप A2 माइनस A1 कीजिए, तो अगर हम A2 माइनस A1 करें, तो जो A2 है, वो 10,800 है, माइनस जो A1 है, वो 800 है, वो हमारे पास 10,000 है, तो यह आएगा, 800, मीन्स जो 1st D है, वो हमारे पास 800 है, इसी परकार, A3 माइनस A2 निकाल लें, तो यह आएगा, हमारे पास 11, 6, 6, 4, माइनस 10,800, और यह आएगा, हमारे पास 8, 64, तो आप यहाँ देख सकते हो, जो A3 माइनस A2 वो इकवल नहीं है, A2 माइनस A1 के, तो हम यह बोल सकते हैं, कि जो एक गिवन स्टेटमेंट है, वो AP नहीं है, लेकिन जो थर्ड स्टेटमेंट है, वो AP है, अब हम question number second को solve करेंगे, और इसकी statement यह है, write first four terms of the AP, when the first term is A, and common difference are given as follows, हमने उस AP की पहली 4 term find out करनी है, जिसके जो first term और common difference है, वो given है, तो चलिए इसके one by one सभी को solve करते हैं, तो first है जो वो है, first है जो given है, let us given that, वो A है, 10 है, और जो D है, वो भी 10 है, तो जो AP की first term होगी, A1, वो कितनी आएगी, वो यह A आएगी, जो second term है, A2, वो आएगी, first term plus common difference, means 10 plus 10, that is 20, जो third term आएगी, वो आएगी, second term plus common difference, means 20 plus 1, that is 30, और इसी परकार, जो fourth term है, वो आएगी, third term plus common difference, means 30 plus 10, that is 40, तो यह इसकी first four term है, इसी परकार, अगर हम second को solve करें, तो second में given है, that is given that, जो first term है, वो minus 2 है, वो common difference D है, वो 0 है, तो first term तो minus 2 होगी, और जो second term होगी, वो होगी, first term, that is minus 2, plus common difference, that is 0, तो minus 2 plus 0, that is minus 2, इसी परकार, हर term भी, minus 2 plus 0, that is minus 2, और इसी परकार, fourth term भी, A4, minus 2 plus 0, that is minus 2, यह आई, तो आप यहाँ देख सकते हो, कि वो भी AP होगी, जिसकी सबी term सेम हो, उसमें क्या होगा, common difference 0 होगा, अब इसी परकार, जो third है, third में given है, A हमारे पास 4 है, और D हमारे पास minus 3 है, तो first term तो A होगी, that is 4, second term, first term plus common difference, 4 plus minus 3, तो 4 minus 3, that is 1, third term होगी, minus 1 plus minus 3, that is minus 2, fourth term होगी, minus 2 plus minus 3, that is minus 2, तो ये होगी, इसी परकार, अगर हम fourth को solve करें, तो ये हैं हमारे पास, A1 है जो, वो minus 1 है, और common difference half है, तो जो first term है, वो minus 1 होगी, second term, first term plus common difference, minus 1 plus half, that is minus 1, इसी परकार, जो third term होगी, वो होगी, second term plus common difference, minus half plus half, that is 0, और इसी परकार, fourth होगी, जो third term plus common difference, 0 plus half, that is half, वो ये होगा, इसी परकार, अगर हम इस पार्ट को सोल करें, तो given है, जो first term है, वो हमारे पास, minus 1.25 है, और जो common difference है, वो minus 2.0, अब देखिए, अगर हम इसका first term निकाल ले, तो first term ये ही होगी, minus 1.25, second term होगी, first term plus common difference, तो ये आएगा, minus 1.5, अगर आप इसको add कर होगे, third term आएगी, second term plus common difference, तो ये होगी, minus 1 plus 75, और fourth term आएगी, third term plus common difference, तो ये आएगी, minus 2.0, तो ये हमारे पास, वो हिप पार्ट है, और इनकी जो first, fourth term है, वो ये है, और मैं आसा करता हूँ, कि आपको ये topic अच्छे से समझ में आया होगा,